हेलो एवरीवन, मैं हूं Meera patel और आप देख रहे हैं Meera Patel's flavour and taste. तो आज हम बनाएंगे halwai style chole, शादी वाले chole, जो कि खाने में बहुत ही tasty होते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। और बनाने से पहले मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने मेरे channel को अभी तक subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर लें और जो साइड में बेल आइकन है उसको भी ऑन कर लें। उससे ये होगा कि आपके पास मेरे वीडियोस के नए नए नोटिफिकेशंस आते रहेंगे। तो अगर मेरी recipe आपको पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ काबुली चने लिए हैं, इनको मैंने सात आठ घंटे अच्छे से भिगो लिया था और इसका पानी भी मैंने अभी निकाल दिया है। तो इसको आठ घंटे के लिए मैंने सोक किया था। अगर आप ओवरनाइट भिगोना चाहते हैं तो ओवरनाइट भी भिगो कर रखिए तो बहुत अच्छे से फूल जाएंगे। तो मैंने एक प्रेशर कुकर ले लिया है, उसमें हम छोलों को ऐड कर लेंगे और गैस पर रख देंगे प्रेशर कुकर को, क्योंकि हमें chole उबालने हैं। और अभी हम डालेंगे इसमें भर करके दो गिलास पानी। तो chole के ऊपर तक पानी आना चाहिए, chole डूब जाने चाहिए थोड़े। तो इसमें हम taste के अकॉर्डिंग डालेंगे नमक और इसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे हम। एक छोटा तेज पत्ता डाल रही हूँ मैं, छोटा दालचीनी का टुकड़ा डाल रही हूँ और पाँच छः मैंने काली मिर्च ली है वो डाल दी है, एक बड़ी इलायची डाल रही हूँ और दो लौंग डाल रही हूँ। तो इन मसालों के साथ छोलों में बहुत अच्छा flavour आ जाएगा। तो कुकर के ढक्कन को हम लगा देंगे और इस पर लगा देंगे लीड और इसको हम छः सात सीटी आने तक बॉईल करेंगे, जब तक कि हमारे chole अच्छे से कुक नहीं हो जाते हैं। तो मसालों का flavour छोलों में आ जाएगा बहुत अच्छे से। तो देखिए सात सीटी हो गई है। तो देख लेते हैं chole. तो देखिए काफ़ी अच्छे से बॉईल हो गए हैं। तो मैं तोड़ करके दिखाती हूँ। तो सॉरी गाइस, बहुत गर्म है, बहुत ही ज़्यादा गर्म है chole, बहुत अच्छे से पक गए हैं, मैंने चेक कर लिया है। तो अभी जो ये खड़े मसाले थे ना, इनको हम निकाल देंगे, क्योंकि ये मुंह में आते हैं तो इसका taste अच्छा नहीं लगता किसी किसी को। तो सभी खड़े मसालों का हम निकाल देंगे। मैंने काली मिर्च, लौंग, तेज़पत्ता, दालचीनी सबको निकाल दिया है, क्योंकि इसका flavour छोलों में आ गया है, तो अभी डालने की हमें ज़रूरत नहीं है। तो सभी को मैं निकाल रही हूँ। तो देखिए मैंने मसाले निकाल लिए हैं। अब इसको साइड में रखेंगे और गैस पर रखेंगे कढ़ाई। तो मैं कढ़ाई में chole बनाने वाली हूँ। अगर आप कुकर में बनाना चाहते हैं तो कुकर में बना सकते हैं। तो मैंने दो बड़े चम्मच इसमें सरसों का तेल डाला है। सरसों के तेल में सब्जी बहुत अच्छी बनती है। तो ऑयल को अच्छे से हीट कर लेंगे, एकदम गर्म कर लेंगे और उसको फिर थोड़ा सा हल्का सा ठंडा करेंगे ताकि सरसों के तेल का कच्चापन निकल जाए। तो देखिए मैंने गरम करके इसको नॉर्मल कर लिया है। इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा और मैंने तीन मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक पीस लिया था मिक्सर जार में, तो ये भी डाल दी हूँ। तो अच्छे से इसको भूनेंगे। तो हमें अच्छे से भून लेना है, इसका ट्रांसपेरेंट कलर कर लेना है हल्का सा।
तो हल्का सा भून लिया है हमने तो इसमें मैं डालूँगी अदरक लहसुन का पेस्ट। तो अदरक लहसुन का पेस्ट मेरा इसलिए वाइट वाइट दिख रहा है गाइस क्योंकि मैंने ऑयल डालकर इसको पीसा है तो ऑयल डालकर इसका जो कलर है वो बरकरार रहता है। तो इसमें डाल रही हूँ मैं बारीक कटी हुई चार पाँच हरी मिर्च। तो हरी मिर्च का फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है, मैं ऊपर से ऐसे ही डाल रही हूँ तो इसको अच्छे से भून लेंगे। देखिए कलर चेंज हो गया है प्याज का। तो अभी हम दो टमाटर की प्यूरी डालेंगे इसमें। तो मैंने इसको भी टमाटर को पीस लिया था अच्छे से। इसको भी भूनेंगे और साथ ही साथ हम पानी डालेंगे थोड़ा सा, जो टमाटर के पेस्ट का पानी था वो डाल दिया है। और साथ ही साथ हम इसमें डालेंगे अभी मसाले। तो चलिए मसाले डाल लेते हैं। तो मैं इसमें डालूँगी आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक एक छोटा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर। और एक छोटा चम्मच हम डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च, इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। और ये एक चम्मच में सौंफ का पाउडर डाल रही हूँ, बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है सौंफ के पाउडर से। एक चम्मच कसूरी मेथी डाला है मैंने। और अभी हम डालेंगे किचन किंग मसाला दो चम्मच भर के। तो मैं दो चम्मच भर के किचन किंग मसाला डाल रही हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ छोले मसालों का यूज़ नहीं करूँगी, इन्हीं मसालों से बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो आप काली मिर्च पाउडर, अगर अमचूर पाउडर डालना चाहते हैं खटास के लिए तो वो भी डाल सकते हैं, उसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। मैंने काली मिर्च उबालते वक्त डाल दिया था छोलों में, इसलिए मैं नहीं, मैंने अभी नहीं डाला है, तो आप ज़रूर डालें अगर उबालते वक्त नहीं डाल रहे हैं तो। तो मिक्स कर लेंगे मसालों को अच्छे से। तो हम थोड़ा सा पानी में मिलाएँगे, तो मैंने गर्म पानी का ऐड किया है मसालों में। तो मसालों को अच्छे से भूनेंगे। तो हम इसको ढाक देंगे और पाँच मिनट के लिए मसालों को अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए पाँच मिनट हो गए हैं, मसालों ने अच्छा सा कलर छोड़ दिया है, तो तेल सेपरेट हो गया है ऊपर। तो एक मिनट के लिए हम इसको खोल करके और थोड़ा सा पका लेंगे। तो देखिए एक मिनट हो गया है, मसाले अच्छे से भुन गए हैं। तो बहुत अच्छे से पक गया है हमारा मसाला और खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है। तो अभी हम इसमें जो अपने बॉईल किए हुए छोले थे ना, उसको ऐड कर देंगे। छोलों को भी अच्छे से मसालों के साथ मिक्स करेंगे ताकि अच्छे से छोलों के अंदर मसालों का टेस्ट आ जाए, बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाए। तो अभी हम इसमें गर्म पानी ऐड करेंगे। तो मैं गर्म पानी का ऐड कर रही हूँ, आप ठंडा पानी भी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस मुझे क्या है टाइम थोड़ा बचेगा। तो गर्म पानी से मुझे ज़्यादा देर पकाना नहीं पड़ेगा सब छोलों को। तो मुझे छोले थोड़े थिक लग रहे हैं तो मैं थोड़ा सा पानी और ऐड कर लूँगी क्योंकि ठंडे होने के बाद और थिक हो जाएँगे। तो आप अगर घर में बना रहे हैं तो इसकी ग्रेवी पतली रख सकते हैं, बट अगर कोई मेहमान या कोई गेस्ट आ रहा है तो आप इसको थिक रखिए, खाने में बहुत ही tasty लगते हैं, एकदम ढाबा स्टाइल और होटल स्टाइल बनते हैं। तो इसको ढाक देंगे, दस मिनट के लिए ढाक करके पकाएँगे छोलों को। तो देखिए दस मिनट हो गए हैं और बहुत अच्छे से हमारी सब्ज़ी बन करके रेडी है, यानी कि Chole ki sabzi बन करके रेडी है। तो अभी मेरे लिए ये पानी परफेक्ट है क्योंकि ठंडा होने के बाद इसकी ग्रेवी और थिक हो जाती है और बहुत गाढ़ी हो जाएगी। तो मैं इतना ही रखूँगी। और हाँ, थोड़ा सा हम छोलों को मैश कर लेंगे।
पटैटो मैशर से। तो मैंने हल्का सा मैश कर लिया है छोलों को ताकि ग्रेवी हमारी थिक हो जाए। तो अगर आपके छोले खड़े खड़े हैं और ग्रेवी पतली है तो आप उसको ऐसे ही मैश कर लें मैशर से। अभी मैंने गैस की फ्लेम को कर दिया बंद। मैं डालूँगी इसमें हरी धनिया पत्ती। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए छोले हमारे कितने अच्छे लुटपुटे बने हैं। ठंडे होने के बाद और ठीक हो जाएँगे, बहुत ही tasty बने। तो मैं आपको दिखा देती हूँ। तो देखिए गैस बंद करने के बाद मैंने पाँच मिनट बाद इसको थोड़ा सा रेस्ट के लिए रख दिया था और कितने थिक हो गए, कितने अच्छे बने, एकदम लुटपुटे। तो खाने में बहुत ही tasty लगते हैं, एक बार ऐसे ज़रूर ट्राई करना। और अगर आपको मेरी recipe पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरी recipe, मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को subscribe ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए इसमें तड़का मार लेते हैं छोलों को और भी इन्हेंस बनाने के लिए। तो मैं दो चम्मच ऑयल में थोड़ा सा मैंने स्लाइसेस डाली है अदरक की, एक इंच अदरक लिया था, उसको बारीक बारीक स्लाइसेस में कट कर लिया था और दो मिर्ची फाड़ करके डाल रही हूँ। तो तड़के से बहुत अच्छा flavour आने वाला है छोलों में, तो ऊपर से हम इसको तड़का देंगे। तो यहाँ मैंने लाल कश्मीरी लाल मिर्च डाली है, इसका कलर बहुत अच्छा आएगा छोलों में, तो तीखी वाली लाल मिर्च का यूज़ मैंने नहीं किया है। तो चलिए तड़का देते हैं छोलों में। तो देखिए तड़का हमने लगा दिया है और छोलों का कलर कितना अच्छा हो गया है, कितना tasty हो गया है। सच में बहुत ही अमेजिंग बने हैं छोले, तो आप एक बार ऐसे ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही tasty बने हैं। तो इसको हम प्याज से कर देंगे गार्निश और थोड़ा सा हरा पत्ती धनिया डाल देंगे। तो देखिए लग रहे हैं ना एकदम ढाबा स्टाइल रेस्टोरेंट वाले छोले, तो बहुत ही tasty बनते हैं। तो अगर आपको मेरी recipe अच्छी लग रही है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।